चलिए तो फिर शुरू करते हैं। तो फिर अभी अपन डिस्कस करने वाले हैं gocl corporation limited को। तो gocl corporation limited ने अभी कुछ समय पहले ही, कुछ समय पहले क्या लास्ट ट्रेडिंग डे के समय ही 14.27% की रैली की है। तो अभी अभी हम ये चार्ट देख रहे थे इनका, तब हमारा ध्यान गया कि 14.27 की अच्छी खासी रैली की है, जो होती है 58.75 रुपीज़ की। अभी जो स्टॉक चल रहा है वो चल रहा है 470 रुपीज़ 55 पैसे पर। और अगर ये इनका यहाँ लेटेस्ट प्राइस है, अब बुक वैल्यू जो है इसकी वो है 284 रुपीज़ की। तो थोड़ा सा अगर अपन देखें जो कंपनी है वो एनर्जेटिक्स, mining, infrastructure सर्विसेज और रियल्टी में है और ये हिंदुजा ग्रुप का पार्ट है, ठीक है। तो अब ये जो है कंपनी काफ़ी सारे अलग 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 industries में है, automotive, information technology, media, entertainment, communication वगैरह में इनके अलग अलग है ना, अलग अलग ये अपना काम करते हैं, बहुत डाइवर्सिफाइड है पोर्टफोलियो। तो बल्क एक्सप्लोजिव वगैरह और सब जगह इनकी मैन्युफैक्चरिंग, मार्केटिंग, पैकेज और bulk explosive, blast initiating devices वगैरह भी बनाते हैं, ठीक। तो चलिए अब अपन देख लेते हैं इनका ओवरऑल। अगर अपन इनका मैक्स चार्ट ओपन करके देखें तो मैक्स चार्ट पे अपन यहाँ देख सकते हैं इनका जो हाईएस्ट था वो six hundred twenty, six hundred twenty, twenty five के आसपास कहीं इनका हाईएस्ट था, है ना। तो अच्छा खासा इन्होंने अपना ऑल टाइम हाई वो किया था। और उसके बाद ऑल टाइम हाई के बाद में अगर अपन नोटिस करें तो एक फॉल के बाद में लगातार अपसाइड मोमेंटम था और अभी कुछ समय पहले अब इसने एक ब्रेकआउट दिखाने शुरू कर दिए हैं, ठीक है। तो ओवरऑल ये है। अगर थोड़ा सा और फाइनेंसेस देख लें अपन, थोड़े से फाइनेंसेस और देखते हैं, प्रोज एंड कॉन्स भी देख लेते हैं। पहले बुरी खबरें देखते हैं। जो कंपनी है low interest coverage ratio, company has a low return on equity of 5.09% over last 3 years. Company might be capitalizing on the interest rate, interest cost. Company के जो है वो इंटरेस्ट कॉस्ट को कैपिटलाइज कर रही होगी। और इसमें क्या है, एक earnings include and other income of 303 crore. जो अर्निंग्स हैं उसमें अदर इनकम भी इंक्लूडेड है 303 करोड़ की। और वर्किंग कैपिटल डेज जो है वो इंक्रीज हो गए हैं 449 से बढ़ करके 661, ठीक है। और अब इसकी जो अच्छी चीज़ें हैं जो कंपनी के बारे में वो है, company is expected to give good quarter और company is maintaining high dividend, healthy dividend pay out of 21.1%, ठीक। तो ये है। अब अगर अपन इधर इनके नेट प्रॉफिट वगैरह देखें, जो अपन कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देखते हैं अभी पूरे से अपन जो डिस्कशन है डिटेल में, इसका डिस्कशन कम्युनिटी के अंदर होगा। कम्युनिटी की लिंक नीचे दी हुई है, अगर आप लोगों को advance trading, advance trading and investment दोनों का अपन डिस्कशन करते हैं, मगर जैसे नॉर्मली हम इन्वेस्टमेंट पर्सपेक्टिव पे ही 99% टाइम बात करेंगे तो थोड़ा सा लंबे समय के हिसाब से है वो। तो अगर आप लोगों को भी इंटरेस्ट है उस तरह कुछ में तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं ट्रेडिंग कम्युनिटी को, ठीक है। अगर अपन इधर देखें नेट प्रॉफिट जो है वो 12 करोड़ का ओवरऑल प्रॉफिट में ही चल रही है कंपनी, अच्छा खासा शुरू से प्रॉफिट में चल रही है, 125 करोड़, 40 करोड़, 32 करोड़, 14 करोड़, 12 करोड़। तो इनका अगर अपन देखें क्वार्टरली रिजल्ट ज़्यादातर प्रॉफिटेबल ही रहा है। अगर पीएनएल स्टेटमेंट पर बात करें तो पीएनएल स्टेटमेंट में भी अपन देख सकते हैं लगातार इनका प्रॉफिट बढ़ता हुआ है। अभी 211 करोड़ का प्रॉफिट है मार्च 2023 में, ठीक है। अच्छा खासा ग्रोथ है और चल रहा है प्रॉफिट इनमें। अगर अपन कैश फ्लो की बात करें तो कैश फ्लो भी पॉजिटिव में है, इनका नेट कैश फ्लो 6 करोड़ का है, अभी पॉजिटिव है। और इनका मार्च 2017 के बाद से लगातार इनका जो है 2017 के बाद से लगातार पॉजिटिव कैश फ्लो ही दिखा रही है कंपनी, ठीक। अब अपन अगर चलें यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर होल्डिंग जो है 73.83% की है। अगर अपन ईयरली बेसिस पर ही बात करें 73.83% की, एफ I I की बात करें तो 3.44%, डी I S की बात करें 1.26%, गवर्नमेंट होल्डिंग जो है 0.30% की है और पब्लिक होल्डिंग जो है 21.17% की है, ठीक है। तो इस तरीके से, और जैसा आपको यहाँ पहले ही बताया कि हिंदुजा ग्रुप का ये है तो हिंदुजा ग्रुप के अलग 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 यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो हिंदुजा कैपिटल लिमिटेड ने 73.83% का भी होल्डिंग रखा है, ठीक, तो अलग अलग है इसमें। तो खैर चलिए अब इतना हो गया। अब अपन यहाँ चार्ट पे चलते हैं। तो चार्ट के बेसिस पर अगर अपन देखें तो यहाँ पे अभी चूंकि इसने बहुत बड़ी रैली ऑलरेडी की है अभी अभी रिसेंट टाइम में, तो अगर अपन बहुत ज़्यादा पास का भी बनाते हैं तो पहली जो एंट्री बनेगी वो बनेगी कम से कम 487.90 या 488 के बाद ही, ठीक है। 488 के बाद एक एंट्री बनेगी, मगर बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी में एंटर करना ठीक है, क्योंकि बात ऐसी है कि अभी अभी अच्छी खासी रैली किया है 14.27% की, तो हो सकता है सेलिंग आए, तो अपन चूंकि उसमें ट्रैप नहीं होना है इसलिए बहुत छोटी क्वांटिटी में एंटर किया और अच्छा स्टॉप लॉस, डे लो का स्टॉप लॉस रखे, प्रीवियस डे लो का नहीं रखे क्योंकि बहुत बड़ा स्टॉप लॉस हो जाएगा। डे लो का स्टॉप, या तो ऐसा स्टॉप लॉस रखे जिसमें कि आपको पता है कि बहुत ज़्यादा ना, बहुत ज़्यादा डाउन साइड के लिए नहीं जाने की अपॉर्चुनिटी हो, और 488 के पहले एंट्री नहीं बनती है एटलीस्ट हम। और अब उसके बाद अगर नेक्स्ट एंट्री की बात करें तो 530 पर बनती है। तो ये थोड़ा सा अभी ऐसा है कि एंट्रीज थोड़ी सी ज़्यादा गैप है, तो हो सकता है थोड़ा लॉन्ग टर्म होल्ड करना पड़े। तो बाकी इसका और डिटेल कर अपन इसका डिस्कशन जो है ट्रेडिंग कम्युनिटी के अंदर कर लेंगे। अगर आप लोगों को भी ज्वाइन करना हो तो नीचे लिंक दी हुई है, वो सिर्फ उन्हीं के लिए जिनको बहुत डिटेल में स्टॉक एनालिसिस करना है। अभी के लिए तो अगर अपन देखें यहाँ डार्विस बॉक्स बना है, ठीक है, यहाँ पे एक डार्विस बॉक्स भी दिख रहा है। तो चूंकि आप लोगों को पता ही है कि हम डार्विस बॉक्स की स्ट्रेटेजी को एटलीस्ट एक स्ट्रक्चर को तो ध्यान रखते ही हैं डार्विस बॉक्स के, जिसको कई लोग रेंज ब्रेकआउट कहते हैं, वीकली रेंज ब्रेकआउट एन फोर्टीन वगैरह, एन फोर्टीन भी होता है, एन सेवन भी होता है, और जितने ज़्यादा लंबे समय की रेंज होती है उतना ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो ये चूंकि वीकली चार्ट है तो अच्छा खासा काफ़ी दिन का रहेगा। तो जब ये जो ब्रेकआउट होगा, ये ब्रेकआउट एक अच्छी अपसाइड मोमेंटम दिखाने की कैपेसिटी रखता है, ठीक है। चलिए तो फिर इसमें इतना ही है। नेक्स्ट में मिलते हैं आप लोगों से और आगे इस पर नज़र रखेंगे इस स्टॉक पे कि आगे क्या करता है, ठीक है। चलिए तो फिर इतना ही है, ओके।